हेलो दोस्तों, तो आप सबने देखा होगा मैंने आज सुबह टेलीग्राम चैनल पे अपने Maths By Abhinav Rajput, जो बिल्कुल नए हैं, एक नोटिफिकेशन डाला है Bihar SSC twelfth वालों के लिए, जो ट्वेल्थ पास का कुछ वैकेंसीज निकली है और वैकेंसी अच्छी खासी है। अप्रॉक्स 11,098 वैकेंसी है, जो पे लेवल 2 से लेकर 4 तक है। तो अगर आप सैलरी की बात करो तो पच्चीस पैंतीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार होगा और ये बिहार सचिवालय की जॉब है। तो क्योंकि मैं बिहार में हूँ और मेरे साथ काफ़ी सारे बिहार के लोग जुड़े हुए हैं, तो ये वीडियो मैंने सोचा मैं बना दूँ, और जो बाहर भी रह रहे हैं वो भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। फीस क्या है, क्या क्या प्रोसीजर है, हम उसके बारे में ये बात करेंगे। तो अच्छी जॉब है, बिहार सचिवालय की जॉब है और बिहार सचिवालय की जॉब बहुत अच्छी जॉब होती है। जो बिहार के लोग हैं उन्हें पता होगा, ये बहुत फेमस होता है यहाँ पे, ठीक है। तो मेनली क्लर्क है और कुछ इंस्पेक्टर भी है, लेकिन वो नाम से है इंस्पेक्टर, वो वर्दी वाला नहीं है, ठीक है। तो मेनली आप ये समझो कि क्लर्क की जॉब है, ओके, लेकिन अ, अच्छी जॉब है। पटना में आपकी पोस्टिंग होगी मोस्ट ऑफ द जॉब की। और एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें, धीरे धीरे हम बात करते हैं हर चीज़ की। तो मैंने आपको वैकेंसी बता दी, ग्यारह हज़ार अंठानवे वैकेंसी है। और ये वीडियो बनाने का मेन कारण है कि इसका जो पैटर्न है ना, ये SSC CGL CHSL से बहुत हद तक सेम है। तैयारी कैसे करनी है हम उसकी भी बात करेंगे। एलिजिबिलिटी की बात करें तो सिर्फ ट्वेल्थ पास चाहिए आपको, ओके, सिर्फ बारहवीं पास कोई भी बच्चा दे सकता है इस पेपर को, सिर्फ ट्वेल्थ पास। अगर मैं एज के बारे में बात करूं तो अगर आप जनरल से हो तो 37 ईयर्स तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और अगर आप ओबीसी से हो या फीमेल हो, ध्यान रखना जनरल में सिर्फ मेल की बात हो रही है, ओबीसी हो या आप फीमेल हो तो आप 40 साल तक अप्लाई कर सकते हो, और एससी एसटी के लिए 42 साल तक के लिए। फीस के बारे में बात करूं तो जो अनरिजर्व कैटेगरी है या ओबीसी है या जो फीमेल है या जो आउटसाइडर है, आउटसाइडर एज मतलब है कि जो बिहार से बाहर है, उनकी फीस पाँच सौ चालीस रुपये है, और एस सी एस टी की जो फीस है वो एक सौ पैंतीस रुपये है। आप इसे भर सकते हो। भरने का डेट क्या है, 27 सितंबर 2023 से चालू होगा, 9 नवंबर 2023 तक पेमेंट का है। वैसे एक जगह 9 नवंबर है और एक जगह 11 नवंबर है, तो इसमें थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजन लगा, तो 11 नवंबर वैसे डेट है, तो 27 सितंबर से 11 नवंबर आपको उतने दिन का वेट नहीं करना है। अब बात करते हैं एग्जाम पैटर्न की। तो देखो दो लेवल में एग्जाम होगा, टीयर 1 और टीयर 2। टीयर 2 क्या होगा अभी नहीं बताया गया है, क्योंकि एक रूल है बिहार का कि अगर चालीस हज़ार से ज़्यादा, अ, लोग अप्लाई करते हैं तो ही टीयर 2 होगा, और ये ऑब्वियस है कि चालीस हज़ार तो हमारे एक शहर से निकल जाएंगे, ठीक है। तो टीयर 1 और टीयर 2 होगा। टीयर 1 जो है ना वो 150 क्वेश्चंस होंगे, उसमें 75 क्वेश्चंस अप्रॉक्स जीके के आते हैं, जीके में साइंस वगैरह भी इंक्लूड है और बिहार का भी स्पेसिफिक पोर्शन आ जाता है, ठीक है। और Maths के 25 क्वेश्चंस आते हैं और Reasoning के 50 क्वेश्चंस आते हैं। तैयारी बिल्कुल आपको SSC के पैटर्न पे करनी है। Maths से स्टार्ट करता हूं मैं। देखो Maths के 25 क्वेश्चंस आएंगे और बहुत बेसिक से क्वेश्चंस आएंगे, बहुत बेसिक से आएंगे, Arithmetic आएंगे, ध्यान रखना एडवांस नहीं है इसमें, Arithmetic है। आप मेरे गणित के Prime Time से देख सकते हो और आपके पास 5 से 6 महीना है इस जॉब के लिए। अगर आप अच्छे से तैयारी करते हो तो आप इजीली 5 टू 6 मंथ में ये जॉब ले सकते हो। तो करना क्या आपको, गणित का Prime Time देख लो, और मैं बार बार कहता हूं किरण पब्लिकेशन की बुक है, यहाँ मैं फोटो डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। Maths की जो SSC वाली बुक है वही लेना, आप स्पेशली बिहार के लिए मत खरीदने के लिए जाना, दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। जो हिंदी मीडियम वाले हैं वो हिंदी में ले ले, जो इंग्लिश वाले हैं वो इंग्लिश में ले ले। Reasoning के लिए भी आपको यही करना है। अब जो मैंने 25 वीक का जो डेली टारगेट है आप उसको फॉलो करते रहो। जो जिस जो बच्चे नए हैं और फर्स्ट टाइम देख रहे हैं 25 वीक टारगेट, तो ये 25 वीक का टारगेट हमने स्टार्ट किया। आप टेलीग्राम चैनल से पता चल जाएगा आपको, और यूट्यूब पे भी अभी मैंने संडे संडे वीडियोज आती हैं वो देख लेना। तो उसमें मैं जैसे जैसे Reasoning करवाऊंगा, जो जो चैप्टर आपको बोलता रहूंगा वो करते रहना। सेम एज Maths के लिए भी वही करते रहना। बुक्स के लिए आप किरण पब्लिकेशन की ही Reasoning की ले लेना, और सेम एज जीके का पेपर होगा। जीके इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। जीके जो है ना अप्रॉक्स पिछहत्तर क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। जीके में 75 क्वेश्चंस है आएंगे, और इसके लिए अगेन आपको एसएससी के पैटर्न पे ही तैयारी करनी है, आपको अलग से बिहार के पैटर्न पे नहीं जाना है। बिहार के लिए आपको बिहार स्पेसिफिक पढ़ना पड़ेगा। इम्तियाज अली की बुक आती है, या फिर क्राउन पब्लिकेशन की एक बुक आती है, क्राउन पब्लिकेशन की बिहार स्पेशल करके, यहाँ फोटो लगा दूंगा मैं, वो आप ले सकते हो क्राउन क्राउन पब्लिकेशन की। ल्यूसेंट की बुक आपके पास ऑलरेडी होगी, फोटो मैंने यहाँ लगा दी है, वो आप परचेज कर सकते हो। और प्रीवियस ईयर जो एसएससी का प्रीवियस ईयर है, अगर आपके पास कोई बुक है तो वेल एंड गुड है, नहीं है तो अगेन आप किरण पब्लिकेशन की प्रीवियस ईयर की वाली बुक ले लेना, ये कर लो, ठीक है। बाकी मैं कुछ प्रीवियस ईयर्स देखता हूँ, अगर पॉसिबल होगा तो मैं आपको उसका मॉक प्रोवाइड कर दूंगा अपने जो हमारा ऐप है उसके थ्रू। बाकी तब तक आप तैयारी करो और अच्छे से जम के तैयारी करो। पाँच से छः महीने हैं आपके पास, आप अप्रॉक्स मान के चलो फोर टू फाइव मंथ्स है। अगर आपने ये निकाल दिया, समझ लो बिहार में एक पटना में आपकी जॉब है और बहुत प्यारी जॉब है, फिक्स टाइम है, सब कुछ वो है, और बिहार सचिवालय का रुतबा अलग है, गांव वाँव के काम आपके रुकेंगे नहीं फिर, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा नहीं खींचूंगा मैं वीडियो को, बाकी आप लग जाओ। मैंने सोचा आपको डिटेल कर दूं क्योंकि एक्चुअली जो नोटिफिकेशन है वो हिंदी मीडियम में है और बहुत बच्चों को दिक्कत हो रही थी जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं या जो बाहर के हैं उनको दिक्कत हो रही थी इसे पढ़ने में, तो मैंने डिकोड कर दिया है। एक बार मैं फिर से बता देता हूँ, वैकेंसी ग्यारह हज़ार अंठानवे है, पे लेवल टू से फोर तक है। सैलरी की बात करूँ तो पैंतालीस से पैंतीस से पैंतालीस हज़ार के बीच में होगी। एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें तो हर ट्वेल्थ पास बच्चा अप्लाई कर सकता है। एज के बारे में बात करें तो जनरल से हो तो सैंतीस साल, अगर ओबीसी या आप महिला हो, महिला किसी भी कास्ट से तो चालीस साल, और अगर आप एससी एसटी हो तो बयालीस साल। फीस की बात करें तो पाँच सौ चालीस रुपये अनरिजर्व के लिए और ओबीसी के लिए, या आउटसाइडर के लिए जो बिहार का निवासी नहीं है, और एससी एसटी के लिए है एक सौ पैंतीस रुपये। डेट क्या है? सत्ताईस सितंबर 2023 से लेके ग्यारह नवंबर 2023 के बीच में आपको अप्लाई करना है। तो फिर किस चीज़ का वेट कर रहे हो? और पैटर्न पता चल ही चुका है, Maths के 25 क्वेश्चंस आएंगे, Reasoning के 50 क्वेश्चंस आएंगे, और इंग्लिश और जीके के 75 क्वेश्चंस आएंगे। ये प्रीवियस ईयर पे बेस्ड है, बाकी इन्होंने एग्जैक्ट नहीं बताए हैं नंबर्स, बट इतने ही आते हैं। तो thank you so much, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो। अगर आप बुक्स वगैरह परचेज करना चाहो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, और वीकली टारगेट के लिए आप मेरा Telegram channel Maths By Abhinav Rajput join कर लो, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, वहां सब कुछ है। ओके, तो चलो फिर मिलते हैं।